प्यारे बच्चों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम आपकी कक्षा 10 की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के सातवें पाठ लोकतंत्र के परिणाम पर चर्चा कर रहे हैं। पिछले अंक में हमने इस बात पर चर्चा की थी कि लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कैसे करें, लोकतंत्र के गुण या अच्छाइयाँ क्या हैं, लोकतंत्र के परिणामों के मूल्यांकन की पाँच कसौटियाँ क्या हैं। हमने देखा था कि वे पाँच कसौटियाँ हैं। पहली, उत्तरदायी, जिम्मेवार और वैध शासन। दूसरी, आर्थिक समृद्धि और विकास। तीसरी, असमानता और गरीबी में कमी। चौथी, सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य। और पांचवी, नागरिकों की गरिमा और आज़ादी। पिछले अंक में हमने लोकतंत्र के परिणामों का उत्तरदायी, जिम्मेदार और वैध शासन तथा आर्थिक समृद्धि और विकास की कसौटियों पर मूल्यांकन किया था। अब हम इससे आगे चलते हैं और अन्य कसौटियों के आधार पर लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन करते हैं। तो बच्चों, आज हम सबसे पहले लेते हैं असमानता और गरीबी में कमी की कसौटी पर लोकतंत्र कितना खरा उतरता है। लोकतंत्र से आर्थिक समृद्धि की तो आशा की ही जाती है, लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं से यह उम्मीद रखना कहीं अधिक तर्कसंगत है कि वे आर्थिक असमानता को कम करेंगे। जब देश में आर्थिक विकास तेज गति से हो रहा हो, तब भी क्या लाभ का वितरण इस प्रकार हो पाता है कि सभी को इसका बराबर बराबर लाभ मिले और सभी लोग बेहतर जीवन गुजार सकें? क्या आप समझते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में आर्थिक समृद्धि और लोगों के बीच आर्थिक असमानता का बढ़ना साथ-साथ होता है? क्या लोकतंत्र आने से अवसरों और वस्तुओं का न्यायपूर्ण वितरण हो पाता है? तो बच्चों, लोकतांत्रिक व्यवस्था राजनीतिक समानता पर आधारित होती है। प्रतिनिधियों के चुनाव में हर व्यक्ति का वजन बराबर होता है। व्यक्तियों को राजनीतिक समानता तो मिल जाती है, लेकिन इसके साथ-साथ हम आर्थिक असमानता को भी बढ़ता हुआ पाते हैं। मुट्ठी भर धनी लोग आय और संपत्ति में अपने अनुपात से बहुत अधिक हिस्सा पाते हैं। इतना ही नहीं, देश की कुल आय में उनका हिस्सा भी बढ़ता गया है। समाज के सबसे निचले हिस्से के लोगों को जीवन बिताने के लिए काफ़ी कम साधन मिलते हैं। उनकी आमदनी गिरती जाती है। कई बार उन्हें भोजन, कपड़ा, मकान, शिक्षा और इलाज जैसी बुनियादी ज़रूरतें पूरी करने में भी मुश्किल आती है। तो बच्चों, आर्थिक असमानता और गरीबी में कमी की कसौटी पर लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का निष्पादन कैसा रहा है? उपलब्ध प्रमाणों के आधार पर हम पाते हैं कि वास्तविक जीवन में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आर्थिक असमानताओं को कम करने में अधिक सफल नहीं हो पाई हैं। यह भी बहुत आश्चर्य की बात है कि मतदाताओं में गरीबों का अनुपात अधिक होने पर भी राजनीतिक दल आर्थिक असमानता और गरीबी को कम करने के लिए कुछ विशेष चिंतित नहीं होते हैं। इसका कारण यह है कि गरीब मतदाताओं को धर्म, जाति, भाषा, क्षेत्र जैसे मुद्दों पर आसानी से बरगला लिया जाता है और आर्थिक असमानता और गरीबी में कमी का मुद्दा गौण हो जाता है। अगर हम अपने देश भारत की बात करें तो हमारे देश के मतदाताओं में गरीबों की संख्या काफ़ी अधिक है और इसलिए कोई भी राजनीतिक दल उनके मतों से हाथ धोना नहीं चाहता। फिर भी लोकतांत्रिक ढंग से चुनी हुई सरकारें गरीबी के सवाल पर उतना ध्यान देने को तैयार नहीं जान पड़ती जितना कि नागरिक उनसे उम्मीद करते हैं। कुछ अन्य देशों में हालत इससे भी अधिक खराब है। बांग्लादेश में आधी से अधिक जनसंख्या गरीबी में जीवन गुजारती है। अनेक गरीब देशों के लोग अपनी खाद्य आपूर्ति के लिए भी अब अमीर देशों पर निर्भर हो गए हैं। इस बारे में दिए गए कार्टून भी यही दिखाते हैं कि निर्धन वर्ग के आगे सदा अवसरों की असमानता ही बनी रहती है। यदि हम विभिन्न देशों में आय की असमानताओं को दिखाने वाली तालिका को देखें तो हम पाते हैं कि लोकतांत्रिक शासन के अंदर भी भारी आर्थिक असमानता हो सकती है। दक्षिण अफ्रीका और ब्राज़ील जैसे देशों में ऊपरी 20 प्रतिशत लोगों का ही कुल राष्ट्रीय आय के 60 प्रतिशत हिस्से पर अधिकार है, जबकि सबसे नीचे के 20 प्रतिशत लोग राष्ट्रीय आय के केवल 3 प्रतिशत हिस्से पर ही जीवन व्यतीत करते हैं। डेनमार्क और हंगरी जैसे देश इस मामले में कहीं अधिक अच्छे कहे जाएँगे। अतः यह स्पष्ट है कि लोकतंत्र आर्थिक असमानता और निर्धनता में कमी करने में अधिक सफल नहीं रहा है।
बच्चों, अब हम लोकतंत्र के परिणामों को अगली कसौटी पर कसते हैं और यह कसौटी है सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य लाने की। कई बार आपके मन में भी प्रश्न उत्पन्न होता होगा कि क्या लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाएँ शांति और सद्भाव का जीवन जीने में नागरिकों के लिए सहायक सिद्ध होती हैं? तो बच्चों, लोकतांत्रिक व्यवस्था से यह उम्मीद करना उचित ही है कि वह सद्भावपूर्ण सामाजिक जीवन उपलब्ध कराएगी। आप जानते ही हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ अनेक तरह के सामाजिक विभाजनों को संभालती हैं। आप जानते ही हैं कि किस तरह बेल्जियम ने अपने यहाँ के विभिन्न जातीय समूहों की आकांक्षाओं के बीच सफलतापूर्वक सामंजस्य स्थापित किया। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आमतौर पर अपने अंदर की प्रतिद्वंद्विताओं को संभालने की प्रक्रिया विकसित कर लेती हैं। इससे इन टकरावों के विस्फोटक या हिंसक रूप लेने का संदेह कम हो जाता है। इस मुद्दे पर कुछ आलोचक यह तर्क देते हैं कि लोकतंत्र में केवल इस बात का पक्का इंतजाम होता है कि लोग एक दूसरे का सिर ना फोड़ें। यह कोई वास्तविक सद्भाव, प्रेम और भाईचारे की स्थिति तो ना हुई। क्या हमें इतने भर से संतोष कर लेना चाहिए? बच्चों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अपने मित्रों से इस मुद्दे पर अवश्य ही विचार विमर्श कीजिए। तो बच्चों, कोई भी समाज अपने विभिन्न समूहों के बीच के टकरावों को पूरी तरह और स्थायी रूप से खत्म नहीं कर सकता है, लेकिन हम इन अंतरों और विभेदों का आदर करना सीख सकते हैं और उनके बीच बातचीत से सामंजस्य बैठाने का तरीका भी विकसित कर सकते हैं। इस काम के लिए लोकतंत्र सबसे अच्छा है। गैर लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आमतौर पर अपने भीतरी सामाजिक मतभेदों की ओर ध्यान ही नहीं देती हैं और उन्हें दबाने की कोशिश करती हैं। अतः सामाजिक अंतर, विभाजन और टकरावों को संभालना निश्चित रूप से लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का एक बड़ा गुण है। लेकिन बच्चों, हमें श्रीलंका का उदाहरण भी याद रखना चाहिए। वहां लोकतंत्र होने के बावजूद धार्मिक और भाषाई आधार पर अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न हुआ, जिससे देश गृह युद्ध में फंस गया। अतः यदि लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य लाने की कसौटी पर खरा उतरना चाहती हैं तो उन्हें इन दो शर्तों को पूरा करना पड़ेगा। उनमें से पहली शर्त है, आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि लोकतंत्र का सीधे सीधे अर्थ बहुमत की राय से शासन करना नहीं होता है।
बहुमत को सदैव ही अल्पमत का भी ध्यान रखना होता है। केवल तब ही सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य स्थापित हो सकता है। बहुमत को अल्पमत के साथ काम करने की आवश्यकता है। केवल तब ही बहुमत की सरकार जन सामान्य की इच्छा का प्रतिनिधित्व कर सकती है। बहुमत और अल्पमत की राय कोई स्थायी चीज़ नहीं होती है। बच्चों, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य स्थापित करने की कसौटी पर खरा उतरने के लिए जो दूसरी शर्त पूरी करनी चाहिए, वह है कि उन्हें यह भी समझना ज़रूरी है कि बहुमत के शासन का अर्थ धर्म, नस्ल अथवा भाषाई आधार के बहुसंख्यक समूह का शासन नहीं होता है। बहुमत के शासन का अर्थ होता है कि हर फैसले या चुनाव में अलग-अलग लोग और समूह बहुमत का निर्माण कर सकते हैं या बहुमत में हो सकते हैं। लोकतंत्र तभी तक लोकतंत्र रहता है जब तक प्रत्येक नागरिक को किसी न किसी अवसर पर बहुमत का हिस्सा बनने का अवसर मिलता है। यदि किसी को जन्म के आधार पर बहुसंख्यक समुदाय का हिस्सा बनने से रोका जा सकता है, तब लोकतांत्रिक शासन उस व्यक्ति या समूह के लिए कोई महत्व नहीं रखता। तो बच्चों, हम कह सकते हैं कि सामाजिक विभाजन पर लोकतांत्रिक राजनीति के दो तरह के प्रभाव होते हैं। पहला प्रभाव है संघर्ष। लोकतांत्रिक राजनीति इस प्रकार संचालित हो सकती है जिससे सामाजिक विभाजन संघर्ष में परिणित हो जाएँ। हम श्रीलंका के उदाहरण से परिचित हैं ही। लोकतांत्रिक राजनीति धर्म, जाति, भाषा, क्षेत्र जैसे मुद्दों को संघर्ष के कारणों में बदलकर व्यापक पैमाने पर संघर्ष भी उत्पन्न कर सकती है। हम अपने ही देश में देख सकते हैं कि राजनीतिक दलों द्वारा हिंदी थोपने के नाम पर दक्षिण भारतीय राज्यों के लोगों को भड़काया जाता रहा है और इस कारण से 60 के दशक में हिंदी विरोधी दंगे भी हो चुके हैं। इसी प्रकार हाथरस में एक लड़की की हत्या, जो कि एक कानून व्यवस्था का मामला है, को जातीय रंग देकर जातीय दंगे भड़काने का प्रयास भी विभिन्न राजनीतिक दलों ने किया था। दूसरी ओर लोकतांत्रिक राजनीति को इस प्रकार भी संचालित किया जा सकता है जो सामाजिक विभाजनों में सामंजस्य स्थापित करके समाज में हेलमेल को बढ़ावा दे। बेल्जियम के उदाहरण से हम परिचित हैं ही कि किस प्रकार लोकतांत्रिक व्यवस्था ने वहाँ के विभिन्न समुदायों के बीच सामंजस्य स्थापित किया।
भारत में Gorkha national hill council, Bodo autonomous council जैसी संस्थाओं की स्थापना द्वारा लोकतांत्रिक राजनीति ने समाज में हेल मेल स्थापित करने का ही काम किया है। तो बच्चों, अब हम एक खेल खेलते हैं। मैं आपके समक्ष कुछ स्थितियों का वर्णन करूँगा और आपको यह बताना होगा कि यह लोकतंत्र के परिणामों की कौन सी कसौटी का वर्णन है। इस संबंध में लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए नीतिगत संस्थागत उपाय भी आप सुझाएँ। तो हमारी पहली स्थिति है स्थिति का, भारत के विभिन्न राज्यों में बड़ी संख्या में किसान आत्महत्या कर रहे हैं। तो बताइए बच्चों, यह बात लोकतंत्र के परिणामों की कौन सी कसौटी से संबंधित है? जी हाँ, यह आर्थिक असमानता और गरीबी में कमी की कसौटी से संबंधित है। भारत में एक ओर जहाँ उद्योगपति और व्यापारी लगातार धनी होते जा रहे हैं, वहीं किसानों को उनकी मेहनत का पूरा पारिश्रमिक भी नहीं मिल पा रहा है। वे फसल उगाने के लिए बैंकों और अन्य अनौपचारिक संस्थाओं से उधार लेते हैं, लेकिन फसल खराब हो जाने या फसल की उचित कीमत न मिलने के कारण वे अपना उधार वापस नहीं लौटा पाते और दबाव में आकर आत्महत्या कर लेते हैं। इस प्रकार उद्योगपतियों तथा व्यापारियों एवं किसानों के बीच आर्थिक असमानता की खाई चौड़ी होती जा रही है और किसान निर्धनता के जाल से मुक्त नहीं हो पा रहे हैं। इस कसौटी पर खरा उतरने के लिए, अर्थात आर्थिक असमानता और निर्धनता को कम करने के लिए अनेक नीतिगत उपायों की आवश्यकता है। तो बच्चों, अब हम आते हैं दूसरी स्थिति पर, स्थिति ख। भारत सरकार ने सरकारी नौकरियों और शिक्षण संस्थाओं में अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के उम्मीदवारों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया है। तो बच्चों, आपको क्या लगता है, यह बात लोकतंत्र के परिणामों की कौन सी कसौटी को वर्णित करती है? जी हाँ, सही पहचाना आपने। यह लोकतांत्रिक परिणामों की सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य लाने की कसौटी है। किसी भी समाज में अलग-अलग वर्गों की अलग-अलग आकांक्षाएँ और मांग होती हैं, जो कि प्राय परस्पर विरोधी भी हो सकती हैं। लोकतंत्र की यह सुंदरता होती है कि वह इन परस्पर विरोधी दावों और मांगों में सामंजस्य स्थापित करता है।
भारतीय समाज में लगभग बावन प्रतिशत अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी की आबादी है, लेकिन सरकारी नौकरियों और शिक्षण संस्थानों में उनकी भागीदारी इस अनुपात की तुलना में बहुत कम थी, जिससे इन वर्गों में असंतोष था। इसी प्रकार सामान्य वर्ग में भी बहुत से उम्मीदवार कमजोर आर्थिक हालत के होते थे, अतः वे अन्य वर्ग के उम्मीदवारों से भली प्रकार प्रतियोगिता नहीं कर पाते थे। लेकिन केवल उन्हें इस कारण से कोई सुविधा नहीं मिल पाती थी कि वे तथाकथित ऊंची जाति के हैं, अतः उनमें भी असंतोष व्याप्त था। एक गैर लोकतांत्रिक सरकार इन दावों की अनदेखी कर सकती थी और ऐसा होने पर सामाजिक विभाजन इतना बढ़ सकता था कि जातीय युद्ध की नौबत आ सकती थी। यह लोकतंत्र की सुंदरता है कि उसने संसद के द्वारा आरक्षण का प्रावधान करा के इस जातीय टकराव की संभावना को टाला और सामाजिक विभाजनों के बीच सामंजस्य स्थापित किया। अब बच्चों हम आते हैं तीसरी स्थिति पर, स्थिति ग। भारत की संविधान सभा ने हिंदी को संघ सरकार की राजभाषा बनाया और 15 वर्षों तक अंग्रेजी के प्रयोग की भी अनुमति दी थी, लेकिन 1965 में भारत सरकार ने संघ की सहभाषा के रूप में अंग्रेजी के प्रयोग को अनंत काल के लिए बढ़ा दिया है। तो बच्चों बताइए, यह लोकतंत्र का कौन सा परिणाम है? जी हाँ, सही पहचाना आपने, यह सामाजिक विभाजनों में सामंजस्य स्थापित करने से संबंधित परिणाम है। भारत एक बहुभाषा भाषी देश है। लोगों को अपनी भाषाओं से भावनात्मक लगाव और जुड़ाव भी है। अतः केवल हिंदी को संघ की राजभाषा बनाने के प्रावधान से अन्य भाषा भाषी लोगों, विशेषकर तमिलनाडु के लोगों के भाषाई स्वाभिमान को ठेस पहुंची। इसके अतिरिक्त अन्य भाषा भाषी लोगों को यह भी लगा कि केवल हिंदी को संघ की राजभाषा बना देने से अधिकांश सरकारी नौकरियों पर केवल हिंदी भाषा भाषियों का कब्जा हो जाएगा और अन्य भाषा भाषी पिछड़ जाएंगे। इसलिए 1965 में जब 15 वर्ष की अवधि पूर्ण होने जा रही थी और अंग्रेजी के प्रयोग को समाप्त करके केवल हिंदी को संघ की राजभाषा बनाया जाने वाला था, तब इसके विरोध में तमिलनाडु में भाषाई दंगे छिड़ गए। एक गैर लोकतांत्रिक व्यवस्था में इस विरोध की उपेक्षा करके हिंदी को जबरदस्ती थोपने का प्रयास किया जा सकता था, जैसे रूस ने पोलैंड पर रूसी भाषा और पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान के बंगला भाषियों पर उर्दू थोपने का प्रयास किया था, लेकिन उसके विनाशकारी परिणाम हुए थे। भारत में चूँकि सच्चे अर्थों में लोकतंत्र था, अतः गैर हिंदी भाषियों पर हिंदी नहीं थोपी गई और 15 वर्ष के बाद भी अंग्रेजी को जारी रखने का प्रावधान किया गया। इस प्रकार भारतीय लोकतंत्र ने सामाजिक विभाजनों में सामंजस्य स्थापित करने का कार्य किया। तो बच्चों, अब चलते हैं आपके पसंदीदा भाग प्रश्नोत्तरी पर। इसके लिए आपका आज का पहला प्रश्न है, लोकतंत्र का एक प्रमुख परिणाम रहा है, और अब आपके विकल्प हैं क, सामाजिक विभाजनों के बीच सामंजस्य स्थापित करना, ख, आर्थिक असमानताओं को समाप्त करना, ग, आर्थिक विकास दर में वृद्धि करना और घ, भ्रष्टाचार की समाप्ति। तो बच्चों बताइए क्या है इस प्रश्न का सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इस प्रश्न का सही उत्तर है क। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। लोकतंत्र के मूल्यांकन के लिहाज से इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? और आपके विकल्प हैं क, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव, ख, व्यक्ति की गरिमा, ग, बहुसंख्यकों का शासन और घ, कानून के समक्ष समता। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही उत्तर है ग। लोकतंत्र का अर्थ केवल बहुसंख्यकों का शासन ही नहीं होता है। तो बच्चों आइए अब चलें अगले प्रश्न पर। लोकतांत्रिक व्यवस्था के राजनीतिक और सामाजिक असमानताओं के बारे में किए गए अध्ययन बताते हैं कि, अब आपके विकल्प हैं क, लोकतंत्र और विकास साथ-साथ चलते हैं, ख, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में असमानताएँ बनी रहती हैं, ग, तानाशाही में असमानताएँ नहीं होती और घ, तानाशाहियाँ लोकतंत्र से बेहतर साबित हुई हैं। तो बच्चों बताइए इनमें से कौन सा विकल्प सही है? जी हाँ, ठीक कहा आपने, इसका सही उत्तर है ख। तो बच्चों अब आते हैं अगले प्रश्न पर। ये कथन और कारण के रूप में है। तो कथन ए कहता है लोकतांत्रिक व्यवस्था में गरीबों का राज होता है, और कारण आर कहता है लोकतंत्र का मतलब है बहुमत का शासन। अब आपको इन चार विकल्पों में से कोई एक विकल्प चुनना है। पहला विकल्प है क, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। ख, ए तथा आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ग, ए सही है लेकिन आर गलत है, और घ, ए गलत है लेकिन आर सही है। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही उत्तर है घ।
अब बच्चों चलते हैं आज के अंतिम प्रश्न पर। तो इसमें पहला कथन कहता है, कथन एक, लोकतंत्र का सीधे सीधे अर्थ बहुमत की राय से शासन करना नहीं है। बहुमत को सदा ही अल्पमत का ध्यान रखना होता है। और कथन दो कहता है, लोकतंत्र केवल तभी तक लोकतंत्र रहता है जब तक प्रत्येक नागरिक को किसी न किसी अवसर पर बहुमत का हिस्सा बनने का अवसर मिलता है। और आपके सामने विकल्प हैं, कथन एक और दो दोनों गलत हैं। ख, कथन एक और दो दोनों सही हैं। ग, कथन एक सही है और दो गलत है। और घ, कथन एक गलत है और दो सही है। तो बच्चों बताइए क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इस प्रश्न का सही उत्तर है ख। तो बच्चों आज हम आपकी कक्षा 10 की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के सातवें पाठ लोकतंत्र के परिणाम पर अपनी चर्चा यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको आज की चर्चा रुचिकर और उपयुक्त लगी होगी। अब अगले अंक में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक के लिए नमस्कार।